dca 2nd Sem 29 मई से एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं। पहला पेपर है it trend का। तो it trend आज के वीडियो में it trend unit first के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं। इसी प्रकार से यूनिट सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम यहाँ पर देखेंगे लगातार इस चैनल पे। साथ ही साथ इसके बाद हम pgdca 2nd Sem IT trend की भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे और सिर्फ क्वेश्चन नहीं, क्वेश्चन के साथ इसके आंसर भी देने का मैं प्रयास करूंगा ताकि आप आसानी से इस चीज को पेपर पे अटेम्प्ट कर सके। आज बात करेंगे यूनिट फर्स्ट की इस वीडियो में, ठीक है। अगले वीडियो में यूनिट सेकंड की बात करेंगे। तो सबसे पहले यूनिट फर्स्ट में जो मुख्य क्वेश्चन है वो मल्टीमीडिया से रिलेटेड बन रहा है। It trend के अंतर्गत dca 2nd Sem में जो पहली यूनिट में क्वेश्चन बन रहा है वो बन रहा है मल्टीमीडिया से संबंधित। अब इसमें मल्टीमीडिया से रिलेटेड किस प्रकार का प्रश्न आ सकता है, जैसे अभी आपके सामने दिखाई दे रहा है मल्टीमीडिया क्या है, मल्टीमीडिया का प्रयोग कहां कहां होता है, एक ये। दूसरा, मल्टीमीडिया और उसके कैरियर के भविष्य को परिभाषित कीजिए। मल्टीमीडिया का आप फ्यूचर में क्या इस्तेमाल कर सकते हैं उसके बारे में जानकारी देनी है। तो मुख्य रूप से मल्टीमीडिया को लेकर ही पहली यूनिट से प्रश्न बन रहा है। अब या तो हम इसे नोट्स से भी पढ़ सकते हैं या आप चाहें तो हम इसे गूगल के माध्यम से आपको जानकारी देने का प्रयास करते हैं, ठीक है। तो यहां पर मल्टीमीडिया क्या होता है उसके बारे में बात कर लेते हैं। जैसे यहां पर प्रश्न दिया मल्टीमीडिया किसे कहते हैं, वर्तमान समय में इसका शिक्षा में क्या महत्व है। मल्टीमीडिया एक माध्यम है जिसके द्वारा विभिन्न प्रकार की जानकारियों को विविध प्रकार के माध्यमों जैसे कि text, audio, graphics, animation, video आदि का संयोजन करके दर्शकों, श्रोताओं तक पहुंचाया जाता है, ठीक है। मल्टीमीडिया नाम से समझ में आता है। जैसे मीडिया आपने सुना होगा, मीडिया मतलब बहुत सारे माध्यम होते हैं, लाइक जैसे आप टेलीविजन देखते हैं, टेलीविजन में न्यूज आता है तो वो भी एक मीडिया का प्रकार है। वीडियो होता है, प्रिंट मीडिया होता है। प्रिंट मीडिया क्या होता है, जो न्यूज़पेपर आप पढ़ते हैं वो प्रिंट मीडिया होता है जिसमें टेक्स्ट का उपयोग किया जाता है। इसी प्रकार से किसी सूचना को एक स्थान से दूसरे स्थान पर यदि आप भेजना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत सारे प्रकार होते हैं जिनके माध्यम से आप जानकारी को एक स्थान से दूसरे स्थान भेज सकते हो, जैसे टेक्स्ट के माध्यम से, ऑडियो के माध्यम से, ग्राफिक्स के माध्यम से, एनिमेशन के माध्यम से, वीडियोस के माध्यम से। तो ये सारे जो हैं ये आपस में कंबाइन होकर, संयोजित होकर क्या बनाते हैं, मल्टीमीडिया बनाते हैं। मल्टीमीडिया में ये सारी चीजें होती है। ओवरऑल मल्टीमीडिया अगर अपन बात करें होता क्या है, जब सूचना को एक स्थान से दूसरे स्थान भेजना होता है तो उसके लिए जिन माध्यमों का प्रयोग किया जाता है उन सभी को मल्टीमीडिया कहा जाता है। अब भविष्य में मल्टीमीडिया का क्या करियर है उसके बारे में बात करें तो भविष्य में film industry, production house, media in house में इस फील्ड का स्कोप और तेजी से बढ़ सकता है। टेक्निकल जानकारी पर पकड़ मजबूत है तो इस फील्ड में अपार संभावनाएं हैं। अगर आपकी रचनात्मक क्षमता मजबूत है तो आप बेहतर एनिमेटर बन सकते हैं। आपकी इमेजिनेशन पावर तुरंत काम करने वाली है तो आप जल्दी सफलता हासिल कर पाएंगे। मतलब आने वाले समय में अगर आप देखो कि मल्टीमीडिया का फ्यूचर बहुत ब्राइट है।
तो इसके हिसाब से आप प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा अब यहां पर एक सवाल यह आता है कि सर प्रश्न तो बड़ा है, प्रश्न बड़ा होने का मतलब कि ये जो प्रश्न है ये अथवा में दिया गया है, या तो ऊपर का करना है या तो नीचे करना है, मतलब एक प्रश्न का जो नंबर है वो 16 मार्क्स का है। अब 16 मार्क्स में आप क्या लिख पाओगे, ऐसा क्या इसमें लिखें ताकि हमको मार्क्स अच्छे मिल सके। उसके लिए मैं आपको बताता हूं, ये जितने ऑप्शन है ना, ये सारे ऑप्शन को थोड़ा थोड़ा सा आप लिख सकते हो। कैसे, जैसे अपन ने लिख दिया भविष्य में मल्टीमीडिया का करियर का क्या उपयोग है, मल्टीमीडिया के अनुप्रयोग क्या होते हैं, मल्टीमीडिया को computer द्वारा प्राप्त जानकारी के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जिसका उपयोग कम्युनिकेशन के लिए किया जाता है, ये अपन ने लिख दिया। अच्छा, इसके कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें मैं आपको बता देता हूं, याद कर लीजिएगा या कहीं नोट डाउन कर लीजिएगा। मल्टीमीडिया के पांच घटक क्या होते हैं, इसको भी आप साइड हेडिंग लेके आप इस क्वेश्चन के अंदर लिख सकते हो। आपने लिख दिया मल्टीमीडिया के निम्नलिखित पांच घटक होते हैं, कौन कौन से पांच घटक होते हैं वो आपने कर दिया। इसके अंतर्गत वीडियो कैमरा, वीडियो रिकॉर्डर इत्यादि आते हैं। इसके अंतर्गत microphone, keyboard, mic, graphics, tablet, 3D input device, VR device से तथा डिजिटाइजिंग हार्डवेयर इत्यादि आते हैं। इसके अंतर्गत hard disk, CD ROM, DVD ROM इत्यादि डिवाइस आते हैं। ये पांच घटक के अंतर्गत अब इनमें नाम लिख दिए। पांच प्रकार कौन कौन से होते हैं मल्टीमीडिया के, पांच प्रकार कौन से हैं? पांच मूल तत्व होते हैं, टेक्स्ट होता है, इमेज होता है, ऑडियो होता है, वीडियो होता है, एनिमेशन होता है। इसको आप ड्राइंग के माध्यम से भी समझा सकते हैं। ड्राइंग मतलब बीच में आपने लिख दिया मल्टीमीडिया और चारों तरफ ऐसे ऐसे एरो बना के इसके सारे घटक बता दिए, या एलिमेंट भी जिनको कहते हैं। ये देखिए एलिमेंट, ये देखिए डायग्राम यहां पर आपको दिखाई दे रहा है। इस प्रकार का डायग्राम बनाकर भी आप इसको यहां पर एक्सप्लेन कर देंगे। डायग्राम का बनाने से क्या होता है कि सामने वाले पे अच्छा इंप्रेशन पड़ता है, तो इसको जरूर बनाइएगा। मल्टीमीडिया के दो प्रकार कौन से हैं, रैखिक और अनुक्रमिक मल्टीमीडिया। जैसे यहां पर दिया गया टाइप्स ऑफ मल्टीमीडिया में इस प्रकार का मल्टीमीडिया उस केवल उसी दिशा में चलता है जैसा कि हम अक्सर सभी प्रकार की वीडियो ट्यूटोरियल फिल्मों में देखते हैं। इंटरैक्टिव मल्टीमीडिया के विपरीत computer, चूहों, कीबोर्ड, ये चूहों मतलब माउस के बारे में बात की गई है, उपयोग करके उपयोगकर्ता और मल्टीमीडिया के बीच इंटरेक्शन होता है। तो यहां पर मल्टीमीडिया से रिलेटेड बहुत सारी चीजें आपको मिल जाएगी। गूगल पे आप सर्च करेंगे मल्टीमीडिया, इससे आप छोटे-छोटे टॉपिक निकाल लीजिए जो आप साइड हेडिंग देकर उसके अंदर डिटेल लिख सकते हो। तो यहां से आपको लिखने के लिए बहुत सारा कंटेंट मिल जाएगा, आपको रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। साइड हेडिंग याद कर लीजिए, उसके अंदर का कंटेंट आप अपने मन से भी लिख सकते हैं। ओवरऑल इस प्रश्न का उत्तर आप बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएंगे। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगली वीडियो में हम बात करेंगे यूनिट सेकंड के बारे में। dca 2nd Sem के यूनिट सेकंड की बात करते हैं। यूनिट सेकंड में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूनिट फर्स्ट के क्वेश्चन आपने देख लिए होंगे, अगर नहीं देखे तो इसके पहले जो वीडियो अपलोड हुआ है चैनल पे उसको जरूर देखिए।
और चैनल को एक बार पूरा विजिट कीजिए। चैनल पे बहुत सारे DCA, PGDCA, important question, exam preparation कैसे करें उससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे जो आपकी एग्जाम में बहुत हेल्प करेंगे। ठीक है, तो उन वीडियोस को जरूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपके लिए बहुत यूजफुल इंफॉर्मेशन हम लगातार चैनल के माध्यम से लाते रहते हैं। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं यूनिट सेकेंड के क्वेश्चंस के बारे में, IT trend subject dca 2nd sem। तो पहला क्वेश्चन है define the formats of sound file, ध्वनि फाइल के स्वरूपों को परिभाषित कीजिए। और अथवा में क्वेश्चन दिया गया है प्लेन टेक्स्ट और फॉर्मेटेड टेक्स्ट को समझाइए, है ना। प्लेन टेक्स्ट क्या होता है, फॉर्मेटेड टेक्स्ट क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ध्वनि फाइल के फॉर्मेट कौन-कौन से होते हैं और प्लेन टेक्स्ट और फॉर्मेटेड टेक्स्ट क्या होता है। तो यहां पर शुरुआत करूंगा मैं, गूगल से समझाने का ही प्रयास करूंगा ताकि आपको थोड़ा सा चीजों को समझने में आसानी हो। लिखे लिखाए नोट्स जो होते हैं उनके शब्द इतने भारी होते हैं कि आप उसको याद नहीं कर पाते, इसलिए रटना नहीं है, समझना है। समझ के जाएंगे आप, अपने मन से लिख के आएंगे, अच्छे मार्क्स पाएंगे। ठीक है, तो यहां पर साउंड फाइल होती क्या है सबसे पहले समझ लेते हैं। साउंड फाइल फॉर्मेट को ऑडियो फाइल फॉर्मेट भी कहा जाता है। यह एक ऐसा फाइल फॉर्मेट है जिसका इस्तेमाल computer या दूसरी डिवाइस पर ऑडियो या साउंड को स्टोर करने के लिए किया जाता है। साउंड को किसी computer या फोन में स्टोर करने के लिए अलग-अलग फाइल फॉर्मेट की आवश्यकता होती है। अब कौन-कौन से फाइल फॉर्मेट होते हैं? मुख्य रूप से तीन प्रकार की फाइल फॉर्मेट यहां पर डिवाइड किए गए। साउंड फाइल फॉर्मेट को तीन कैटेगरी में बांटा गया है। कौन-कौन सी तीन कैटेगरी है, विशेष तौर पर इसको ध्यान दीजिएगा। लिखने के लिए मैं आपको कंटेंट दे रहा हूं कि किस प्रकार से आपको लिखना है। तीन कैटेगरी आप बनाएंगे। तीन कैटेगरी के अंतर्गत पहली कैटेगरी आप लिखेंगे अनकंप्रेस्ड साउंड फॉर्मेट। अब ये क्या होता है? वह साउंड फॉर्मेट जिसे कंप्रेस नहीं किया गया हो उसे अनकंप्रेस्ड साउंड ऑडियो फॉर्मेट कहते हैं। अनकंप्रेस्ड होने की वजह से साउंड फॉर्मेट की साइज बहुत बड़ी होती है। अब इसके अंतर्गत कौन-कौन से फाइल फॉर्मेट आते हैं? पहला आता है पीसीएम। पीसीएम का फुल फॉर्म होता है पल्स कोड मॉड्यूलेशन। इसका इस्तेमाल एनालॉग सिग्नल को डिजिटल रूप में प्रदर्शित करने के लिए, प्रस्तुत करने के लिए किया जाता है। ठीक है, पीसीएम के बाद ये देखिए पीसीएम हो गया। इसके बाद दूसरा है WAV file. WAV का अर्थ होता है वेव फॉर्म। ठीक है, वेव फॉर्म होता है। और यह साउंड फाइल फॉर्मेट जिसे 1991 में माइक्रोसॉफ्ट और आईबीएम द्वारा विकसित किया गया था। इसके बाद तीसरा होता है AIFF, जिसका फुल फॉर्म होता है ऑडियो इंटरचेंज फाइल फॉर्मेट। आप चाहें तो वीडियो के साथ साथ आप इस चीज को नोट कर सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं कहीं कॉपी में। छोटा छोटा इसके नोट्स बना लो। आप ये साइड की जो हेडिंग है ना, ये हेडिंग लिख लो, इसके नोट्स बना लो। इसमें इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जैसे AIFF की बात करते हो, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, इसको कब बनाया गया, ये इंपॉर्टेंट चीज थी। तो इन दोनों बात को नोट कर लेंगे, इससे क्या होगा, आपके नोट्स तैयार हो जाएंगे। और ये एग्जाम में आपको केवल इसकी साइड हेडिंग पढ़ के जाना होगा, इसके अंदर का कंटेंट आप अपने मन से भी फिर कर सकते हैं। ऑडियो इंटरचेंज फाइल फॉर्मेट जिसका विकास एप्पल के द्वारा 1988 में किया गया था।
इसके बाद जो दूसरा फाइल फॉर्मेट का कैटेगरी है वो है लॉसी कंप्रेस्ड साउंड फॉर्मेट। ठीक है, पहला था अनकंप्रेस्ड, अब दूसरा है लॉसी कंप्रेस्ड। वह साउंड फॉर्मेट जिसको कंप्रेस करने के बाद साउंड की क्वालिटी कम हो जाती है, अर्थात साउंड की क्वालिटी में नुकसान होता है, उसे लॉसी कंप्रेस्ड साउंड फॉर्मेट कहते हैं। अब इसके अंतर्गत कौन-कौन सी कैटेगरी आती है? MP3 sound बहुत चलता था पहले के समय में, आपने देखा होगा पहले बहुत चलता था, जब इसमें सीडी की बात करें या कैसेट की बात करें तब MP3 sound बहुत चलता था। MP3 जो होता है वो MPEG audio layer 3 होती है। MP3 एक तकनीक है जिसे 1993 में MPEG यानी कि moving picture expert group, MPEG का फुल फॉर्म होता है मूविंग पिक्चर एक्सपर्ट ग्रुप के द्वारा डेवलप किया गया था। यह एक ऐसी विधि है जिसका इस्तेमाल साउंड सीक्वेंस को छोटी फाइल में बदलने के लिए किया जाता है। तो ये तो रही बात MP3 की। इसके बाद डॉट AAC, इसका फुल फॉर्म होता है एडवांस ऑडियो कोडिंग। इसका आविष्कार 1997 में MP3 के बाद किया गया था। AAC फाइलों को कंप्रेस करने के लिए जिन एल्गोरिथम का उपयोग किया जाता है वह MP3 की तुलना में अधिक जटिल यानी कि कॉम्प्लेक्स होते हैं। तो दूसरा हो गया AAC। तीसरा होता है WMA, इसका फुल फॉर्म होता है विंडो मीडिया ऑडियो। ठीक है, इसका आविष्कार माइक्रोसॉफ्ट ने 1999 में किया था। इसका इस्तेमाल विंडोज पर किया जाता है। इसके बाद तीसरा बात करेंगे, ये है लॉसलेस कंप्रेस्ड साउंड कंप्रेशन। ये क्या है? ये तीसरी कैटेगरी है, लॉसलेस कंप्रेस्ड साउंड कंप्रेशन। अभी पहले वाले में बोला कि साउंड को कंप्रेस नहीं होता, अनकंप्रेस्ड होता है। दूसरे वाले में बोले क्या होता है, साउंड कंप्रेस होता है लेकिन क्वालिटी खो देता है। तीसरा जो होता है ये वह साउंड फॉर्मेट जिसको कंप्रेस करने के बाद साउंड की क्वालिटी कम नहीं होती है। ठीक है, अर्थात साउंड की क्वालिटी में कोई नुकसान नहीं होता, उसको बोलते हैं लॉसलेस कंप्रेस्ड साउंड फॉर्मेट। ठीक, अब इसके अंतर्गत कौन-कौन सी कैटेगरी है? फ्लैक आता है, FLAC, जिसका फुल फॉर्म होता है फ्री लॉसलेस ऑडियो कोडेक। ठीक, इसको 50% तक साउंड को कंप्रेस करने के बाद भी क्वालिटी का लॉस नहीं होता। इसके अलावा ALAC, इसका पूरा नाम होता है एप्पल लॉसलेस ऑडियो कोडेक। इसका आविष्कार 2004 में एप्पल के द्वारा किया गया था और इसे हम एप्पल लाइसेंस लॉसलेस भी कह सकते हैं। यह फ्लैग से थोड़ा कम कुशल यानी कि कम एफिशिएंट होता है। तो कुल मिलाकर तीन कैटेगरी, तीन कैटेगरी के अंदर अलग-अलग साउंड फॉर्मेट हमने यहां पर देखे। तो ये तो हो गया हमारे पहले प्रश्न का उत्तर। अब दूसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं जो कि है टेक्स्ट के बारे में। प्लेन टेक्स्ट और फॉर्मेटेड टेक्स्ट क्या होता है उसके बारे में समझ लेते हैं।
तो यहां पर प्लेन टेक्स्ट का मतलब होता है, प्लेन टेक्स्ट वह टेक्स्ट होता है जिसे आसानी से पढ़ा जा सकता है, इस टेक्स्ट का कोई फॉर्मेट नहीं होता। देखो बहुत आसान सा प्रश्न है, ये ऐसा प्रश्न है जिसके बारे में आपको लगता है कि यार ये तो मुझे आता है, लेकिन समस्या कहां आ जाती है, अब आपको ये नहीं पता कि इसके बारे में लिखें क्या, है ना। बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं एग्जाम में जो आपको बहुत अच्छे से पता होती है कि यार ये तो मैं जानता हूं कि प्लेन टेक्स्ट क्या होता है, फॉर्मेटेड टेक्स्ट होता है, लेकिन इसको मैं एक्सप्लेन कैसे करूं, यहां पर लोग परेशान हो जाते हैं। तो एक्सप्लेन करने के लिए फिर आपको यहां पर कुछ कुछ चीजें उसके बारे में सोचनी पड़ेगी कि आप क्या ज्यादा से ज्यादा उसके बारे में बता सकते हैं। तो जैसे प्लेन टेक्स्ट की बात करते हैं, प्लेन टेक्स्ट में बताया कि भाई यहां पर क्या होता है, प्लेन टेक्स्ट जो होता है उसमें किसी भी प्रकार का फॉर्मेट नहीं होता है, फॉर्मेटिंग नहीं होती है। आसान शब्दों में प्लेन टेक्स्ट कोई फाइल या दस्तावेज हो सकता है जिसे हम आसानी से पढ़ सकते हैं। यह साधारण टेक्स्ट होता है जिसमें कोई विशेष स्टाइल नहीं होती है। फॉन्ट का आकार, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, जो ये सारी चीजें इसमें नहीं पाई जाती है। प्लेन टेक्स्ट केवल पढ़े जा सकने वाले शब्द होते हैं, इसको प्रस्तुत किया जाता है। चित्र और ग्राफिक्स का प्रयोग नहीं होता है। प्लेन टेक्स्ट का बैकग्राउंड व्हाइट होता है, टेक्स्ट का कलर ब्लैक होता है। इसके अलावा कलर, साइज, फॉर्मेट चेंज नहीं कर सकते हैं। सामान्य रूप से प्लेन टेक्स्ट को लिखने के लिए नोटपैड और वर्डपैड का इस्तेमाल किया जाता है। प्लेन टेक्स्ट का उपयोग टेक्स्ट फाइल को स्टोर करने के लिए किया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट नोटपैड, वर्डपैड, वर्ड के माध्यम से प्लेन टेक्स्ट बनाए जा सकते हैं। ठीक है, बहुत सारी चीज इसमें आती है। प्लेन टेक्स्ट के क्या फायदे होते हैं, डिसएडवांटेज भी होते हैं। अब फॉर्मेटेड टेक्स्ट की बात करें, फॉर्मेटेड टेक्स्ट क्या होता है, जब किसी टेक्स्ट को आप इस प्रकार से डिजाइन करते हो कि वो आकर्षक लगे, अट्रैक्टिव लगे, जिसका आकर्षक बनाने के लिए क्या करते हैं, हम उसके फॉन्ट में बदलाव करते हैं, उसके कलर में बदलाव करते हैं, उसको बोल्ड कर सकते हैं, उसको इटैलिक कर सकते हैं, उसके फॉन्ट स्टाइल बदल सकते हैं, नए नए प्रकार के फॉन्ट को हम ले सकते हैं। इससे क्या होता है, टेक्स्ट आपका बेहतर दिखाई देता है, हेडिंग अलग दिखाई देती है, इंटरनल टेक्स्ट अलग दिखाई देता है, आप इमेजेस लगा के एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो बहुत सारी चीजें होती है, लेआउट चेंज किया जा सकता है। फॉर्मेटेड टेक्स्ट में आप बहुत सारे बदलाव कर सकते हो ताकि आपका टेक्स्ट आकर्षक दिखाई दे और सामने वाले को और अच्छी, अच्छा अनुभव हो उस चीज को देखते समय और उसको आसानी से वो चीजें समझ में आए। इस प्रकार के टेक्स्ट को फॉर्मेटेड टेक्स्ट कहते हैं। अब इसे आप अपने मन से भी एक्सप्लेन कर सकते हैं क्योंकि बेसिक कॉन्सेप्ट यही रहेगा। बेसिक कॉन्सेप्ट प्लेन टेक्स्ट का वही रहेगा, फॉर्मेटेड टेक्स्ट का वही रहेगा। अब आप इसमें पॉइंट बनाकर उसी चीज को आगे पीछे करके थोड़ा और जिसको एलिबरेट कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, अपने हिसाब से आप लिख सकते हैं। चाहे तो एग्जांपल में एक सिंपल सा फॉर्मेट टेक्स्ट के साइड में एक ब्रैकेट डाल के सिंपल एक फॉर्मेट टेक्स्ट लिख देना, एक फॉर्मेट टेक्स्ट प्लेन टेक्स्ट लिख लेना, फॉर्मेट टेक्स्ट में थोड़ा सा डिजाइन बना के कलर से, ब्लैक कलर से या ब्लू कलर से आप एक फॉर्मेटेड टेक्स्ट लिख देना कि भाई ये देखो फॉर्मेटेड टेक्स्ट ये कहलाता है, प्लेन टेक्स्ट ये कहलाता है। इस प्रकार से आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो आज के वीडियो के लिए यूनिट सेकेंड में इतना ही। अगले वीडियो में मिलेंगे यूनिट थर्ड के साथ। DCA second sem IT trend subject के अंतर्गत यूनिट थर्ड की बात करने वाले हैं आज के वीडियो में।
यूनिट थर्ड में सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साइबर क्राइम क्या है, इससे बचने के उपाय बताएं। और दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ई लोकतंत्र के बारे में समझना है, ई लोकतंत्र क्या होता है, कौन-कौन से इसके कंपोनेंट होते हैं। तो यहां पर सबसे पहले बात करेंगे साइबर क्राइम के बारे में। क्या होता है साइबर क्राइम? साइबर क्राइम एक ऐसी क्रिमिनल एक्टिविटी है जिसमें computer नेटवर्क डिवाइस या नेटवर्क के जरिए ठगी की जाती है। साइबर अपराधी इसके जरिए प्राइवेसी से लेकर पैसे तक उड़ा ले जाते हैं। Data hacking, phishing mail, OTP fraud और मोबाइल फ्रॉड, सेक्सटॉर्शन जैसे तमाम अपराध हैं जिन्हें साइबर अपराधी अंजाम देते हैं। कुल मिलाकर आज के समय में जो क्राइम होते हैं वो फिजिकली कम होते हैं और इंटरनेट के माध्यम से ज्यादा होते हैं। आपने बहुत बार ऐसा सुना होगा कि इंटरनेट के जरिए आपसे ओटीपी मांगी जाती है या किसी भी प्रकार के लिंक के माध्यम से आपके अकाउंट से पैसे चुरा लिए जाते हैं। इसके अलावा आपकी आइडेंटिटी यानी आपके नाम से कोई अगर आपका अकाउंट चलाता है या बिना आपकी परमिशन के आपकी आईडी को लॉगिन करता है, ये सारी चीजें साइबर क्राइम की कैटेगरी में आती है। ओवरऑल साइबर क्राइम का मतलब होता है बिना आपकी परमिशन के आपके अकाउंट को क्रैक करना, आपके अकाउंट की जानकारी निकालना या आपके अकाउंट से या बैंक अकाउंट से पैसे निकालना। इस प्रकार के फ्रॉड को, इस प्रकार के क्राइम को साइबर क्राइम की कैटेगरी में रखा जाता है। अब बात करते हैं ई लोकतंत्र की। ई लोकतंत्र क्या होता है? यहां पर ई लोकतंत्र से संबंधित सबसे पहले मैं इसकी डेफिनेशन आपको बता देता हूं। ई डेमोक्रेसी भी इसको कहा जाता है। ई डेमोक्रेसी जिसे डिजिटल लोकतंत्र या इंटरनेट लोकतंत्र के रूप में भी जाना जाता है, लोकतंत्र को बढ़ावा देने के लिए 21वीं सदी की सूचना और संचार प्रौद्योगिकी को शामिल करता है। यह सरकार का एक रूप है जिसमें सभी वयस्क नागरिकों को प्रस्ताव, विकास और कानूनों के निर्माण में समान रूप से भाग लेने के लिए पात्र माना जाता है। ई लोकतंत्र सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक परिस्थितियों को समाहित करता है। आप मुख्य रूप से यहां पर कुछ इसके घटक के बारे में जानते हैं, लोकतंत्र कितने प्रकार, प्रकार के होते हैं उसके बारे में जानते हैं। लोकतंत्र के अगर घटक की बात करते हैं तो मुख्य रूप से यहां पर प्रौद्योगिकी में नागरिक प्रौद्योगिकी और सरकारी प्रौद्योगिकी, ये दो मुख्य घटक ई लोकतंत्र के अंतर्गत आते हैं। इसके चार प्रकार की अगर बात करते हैं तो यहां पर कुछ प्रत्यक्ष लोकतंत्र, इलेक्ट्रॉनिक लोकतंत्र, सहभागी लोकतंत्र, वास्तविक लोकतंत्र और जानबूझकर लोकतंत्र विरोध चर्चा, निर्णय लेने या राजनीति के अन्य कार्यों में लोगों को समान रूप से और प्रत्यक्ष रूप से भाग लेने की अनुमति देने का प्रयास करते हैं। ऐसी बहुत सारी और भी जानकारी गूगल पे अगर आप सर्च करेंगे तो आपको लोकतंत्र से संबंधित और ई लोकतंत्र से संबंधित भी जानकारी मिल जाएगी। ई लोकतंत्र या हम इसे कह सकते हैं, इस प्रकार से आप इसको डिफाइन कर सकते हैं कि ई लोकतंत्र जो होता है इसका उपयोग मुख्य रूप से इंटरनेट के माध्यम से या इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से जो डेमोक्रेसी है, जो लोकतंत्र है, उसका उपयोग करना और जनता की राय किसी भी प्रकार के निर्णय में लेने के लिए उपयोग करना ई डेमोक्रेसी के अंतर्गत आता है। तो आज की क्लास में मुख्य रूप से दो सवाल, साइबर क्राइम क्या होता है और ई लोकतंत्र क्या होता है, इसे और डिटेल में आप internet के माध्यम से भी पढ़ सकते हैं। इसके अलावा यदि आप नोट्स लेना चाहते हैं तो नोट्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप नोट्स को ले सकते हैं। यूनिट फोर्थ के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। DCA second sem IT trend unit fourth की बात करते हैं। यूनिट फोर्थ में दो मुख्य प्रश्न जो है उसमें से पहला प्रश्न है मोबाइल कंप्यूटिंग की व्याख्या कीजिए और दूसरे प्रश्न में शॉर्ट नोट्स लिखना है वायरलेस लैन और सेल्यूलर सिस्टम के अंतर्गत। सबसे पहले बात करेंगे मोबाइल कंप्यूटिंग क्या होता है। मैं आपको यहां पर प्रश्न इंपॉर्टेंट बता रहा हूं, साथ ही साथ उसका बेसिक कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं ताकि आप इस प्रश्न का उत्तर अपने मन से भी लिख सकें। उसका बेसिक क्या होता है, वो जो क्वेश्चन है वो क्या कहना चाहता है, बाकी इसे डिटेल में आप अपने मन से भी लिख सकते हैं। इसके अलावा नोट्स की सहायता लेकर आप उसे डिटेल में पढ़ भी सकते हैं। मोबाइल कंप्यूटिंग की बात करते हैं। मोबाइल कंप्यूटिंग एक प्रकार की तकनीक है जिसका विभिन्न तरह के कंप्यूटिंग मोबाइल मोबिलिटी डिवाइस जैसे कि लैपटॉप हो गया, मोबाइल हो गया, टैबलेट हो गया इत्यादि में उपयोग किया जाता है। यह तकनीक बिना किसी वायर या केबल के वायरलेस तरीके से वायरलेस डिवाइस पर डेटा जैसे कि ऑडियो, वीडियो, फोटो, फोटो इत्यादि को ट्रांसमिट करने की अनुमति प्रदान करता है। मतलब यह है कि एक प्रकार की ऐसी टेक्नोलॉजी जो कि ऐसा वातावरण प्रदान करता है जिससे कि यूजर एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में डेटा को बिना फिजिकल कनेक्शन के ट्रांसमिट कर पाते हैं। इसका उपयोग सभी तरह के वायरलेस डिवाइस जो कि मोबिलिटी को सपोर्ट करते हैं जैसे स्मार्ट वॉच, स्मार्टफोन, टेबलेट इत्यादि में किया जाता है। अगर हम मोबाइल कंप्यूटर को एक आसान और सरल भाषा में समझें तो यह कंप्यूटर और ह्यूमन का इंटरेक्शन है जो कि बिना किसी वायर या केबल के एक वायरलेस नेटवर्क के माध्यम से मोबाइल पर डेटा को ट्रांसमिट करने की अनुमति प्रदान करता है, जिसके द्वारा यूजर डेटा को बिना किसी वायर के एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में ट्रांसमिट कर पाता है। ये तो रही बात मोबाइल कंप्यूटिंग की। अब शॉर्ट नोट्स में वायरलेस लैन के बारे में पढ़ना है, क्या होता है। वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क दो या दो से अधिक कंप्यूटर या उपकरणों को जोड़ने में सक्षम है ताकि वायरलेस संचार के माध्यम से लोकल क्षेत्र नेटवर्क बनाया जा सके। वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क द्वारा यह लोकल एरिया नेटवर्क सीमित क्षेत्र से जैसे कंप्यूटर प्रयोगशाला, कार्यालय भवन, स्कूल या परिसर आदि की पहुंच में बनाया जाता है। मुख्य रूप से वायरलेस लैन का मतलब होता है एक छोटे से एरिया में यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क तैयार करना है जिसको तार की जगह पर बेतार माध्यम के द्वारा एक दूसरे से कनेक्ट किया जा सके, इसे बोलते हैं वायरलेस लैन। अब बात करेंगे सेल्यूलर सिस्टम क्या होता है। सेल्यूलर नेटवर्क एक प्रकार का वायरलेस नेटवर्क है जो बहुत सारे सेल से मिलकर बना होता है, जिसके माध्यम से मोबाइल डिवाइस आपस में एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करते हैं। इस नेटवर्क में एक प्रकार का टावर होता है जिसे हम बेस स्टेशन कहते हैं। यहां पर आप एक डायग्राम देख पा रहे हो जिसपे छोटे छोटे बहुत सारे हनी बी के आकार में बेस स्टेशन बनाए जाते हैं। चैनल पर एक वीडियो हैंड ऑफ से रिलेटेड है जिसमें इस प्रक्रिया को, इस बेस स्टेशन को, सेलुलर नेटवर्क को डिटेल में समझाया गया है, उस वीडियो को जरूर देखिएगा। आज के वीडियो के लिए यूनिट फोर्थ के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में यूनिट फिफ्थ के साथ। dca 2nd Sem IT trend unit fifth के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उसके आंसर के साथ आज के वीडियो में हाजिर हैं। और आज यूनिट फिफ्थ में सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या होता है, और इसके अलावा अथवा में दिया गया है चार टिप्पणी लिखने के लिए Google Doc, Google Drive, cloud computing और गूगल फॉर्म के बारे में कि ये क्या होते हैं। वैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड एक वीडियो, कंप्लीट वीडियो ऑलरेडी हमने चैनल पे दिया हुआ है, उसे जरूर देखिएगा। उसके अलावा हम यहां पर एक बार सारी चीजों की जानकारी आपको दे देते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक टेक्नोलॉजी है जिसके द्वारा इंटेलिजेंट मशीनों को बनाया जाता है जो कि इंसानों की तरह सोचते हैं। नाम से सुनना आता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता, ऐसी बुद्धि या ऐसी तकनीक जो इंसानों के द्वारा बनाई गई है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस दो शब्दों से मिलकर बना है, पहला है आर्टिफिशियल, दूसरा इंटेलिजेंस। इसमें आर्टिफिशियल का मतलब होता है इंसानों के द्वारा बनाया गया और इंटेलिजेंस का अर्थ होता है सोचने की शक्ति। इसका पूरा मतलब है इंसान के द्वारा बनाई हुई सोचने की शक्ति, ठीक है। ये होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। और आज के समय में एआई का सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है। आप बहुत सारे एआई से रिलेटेड टूल्स आपको मिल जाएंगे, बहुत सारे एआई से रिलेटेड वेबसाइट आपको मिल जाएगी जो आपके लिए सारे काम करने को तैयार है। चैट जीपीटी का अगर आपने नाम सुना होगा, चैट जीपीटी में आप किसी भी टॉपिक को वहां पर टाइप करेंगे, वो आपको उससे रिलेटेड पूरी जानकारी, इंफॉर्मेशन आपके लिए निकालकर आपको दे देता है। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की पावर है और आने वाले समय में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो बहुत बड़े स्तर पर काम करने वाला है। इसके और डिटेल के लिए आप इंटरनेट पर सर्च कर सकते हैं कि किस प्रकार से आपको इसको लिखना है इसका आंसर। अगला टॉपिक बात करेंगे गूगल डॉक्स क्या होते हैं। गूगल बहुत सारी ऐसी सर्विसेज प्रोवाइड करवाता है, जैसे गूगल डॉक्स है, गूगल ड्राइव है, गूगल फॉर्म्स है। तीनों के बारे में समझ लेते हैं। गूगल डॉक्स का मतलब होता है ये एक ऑनलाइन वर्ड प्रोसेसर है। चूंकि डॉक्स नाम से ही समझ में आ रहा है डॉक्यूमेंट से रिलेटेड काम है। ये एक ऑनलाइन वर्ड प्रोसेसर जो आपको दस्तावेज बनाने, उसे फॉर्मेट करने के साथ ही अन्य लोगों के साथ काम करने की सुविधा भी देता है। गूगल डॉक्स इस्तेमाल करने से जुड़ी हमारी सबसे जरूरी सलाह पाए। तो अब यहां पर देखिए नीचे और भी बहुत सारी चीजें आपको गूगल से रिलेटेड सपोर्ट मिल जाएगा, जिसमें गूगल डॉक्स से संबंधित पूरी जानकारी आपको प्रोवाइड करवा देगा। गूगल ड्राइव की अगर बात करते हैं, गूगल ड्राइव गूगल द्वारा बनाई गई एक फाइल भंडारण और वर्णनात्मकता सेवा है। उपयोगकर्ताओं को फाइलों को ऑनलाइन सुरक्षित रखने, फाइलें साझा करने, दस्तावेज को संपादित करने, स्प्रेडशीट और सहयोगिता के सहयोगियों के साथ प्रस्तुतियों की अनुमति देता है। तो गूगल ड्राइव एक प्रकार से आप बोल सकते हैं कि इंटरनेट पे आप अपनी फाइल्स को आप स्टोर करके रख सकते हैं। गूगल फॉर्म की अगर बात करें ऑनलाइन फॉर्म पर काम करने के लिए उपलब्ध प्रोडक्ट गूगल वर्क स्पेस एक ऐसा स्वीट है जिसको आपको गूगल एआई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने वाले करने वाले सुरक्षित मिलकर काम करने की सुविधा वाले क्लाउड नेटिव एप्लीकेशन और बेहतर ढंग से काम करने में मदद करने वाले एप्लीकेशन मिलते हैं। इसको सरल भाषा में अगर समझो, गूगल फॉर्म क्या करता है, अगर आपको किसी व्यक्ति से किसी भी प्रकार की जानकारी प्राप्त करना है तो आप उसके लिए उसको एक फॉर्म दे सकते हैं जिसमें आप उस व्यक्ति से उसका नाम, उसका पता, उसका मोबाइल नंबर, उसका ईमेल एड्रेस, बहुत सारी ऐसी जानकारी है जो आप उससे भरवा सकते हैं। इसके लिए आपको इंटरनेट पर बहुत सारी वेबसाइट ऐसी मिलती है जिसके माध्यम से फॉर्म बनाए जाते हैं, लेकिन अगर आप वेबसाइट नहीं बना सकते तो गूगल फॉर्म आपको एक ऐसी फॉर्म की सुविधा दे देता है जो आपको बाय डिफॉल्ट बना मिल जाता है और आप उसमें बहुत सारी चीजें बहुत आसानी से सिर्फ क्लिक करके ऐड कर सकते हैं और उस फॉर्म के जरिए आप आसानी से किसी भी व्यक्ति से किसी भी प्रकार की जानकारी कलेक्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं अगला टॉपिक है क्लाउड कंप्यूटिंग। क्लाउड कंप्यूटिंग एक ऐसी टेक्नोलॉजी होती है जिसमें डेटा और प्रोग्राम को इंटरनेट में स्टोर और एक्सेस किया जाता है। दूसरे शब्दों में कहें तो क्लाउड कंप्यूटिंग एक तकनीक है जिसके द्वारा डेटा या इंफॉर्मेशन को इंटरनेट की सहायता से स्टोर, मैनेज और रिट्रीव किया जा सकता है। इसको हम वैसे बादल, जैसे क्लाउड नाम से ही आता है कि बादल होता है, बादल या मेघ कंप्यूटिंग भी कहते हैं। क्लाउड कंप्यूटिंग कई प्रकार के रिसोर्स शामिल होते हैं जैसे data storage, server, database, networking, application, और आप इंटरनेट पर जो भी जानकारी आप स्टोर करके रखते हैं इसको डिजिटल डेटा भी कहा जाता है और इसे आप कभी भी अपने सिस्टम पर वापस रिट्रीव कर सकते हैं। ये बहुत ही पावरफुल टूल होता है अपनी जानकारी को स्टोर करके रखने का। आज के वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ फिर से मिलते हैं।